Hello friend, welcome to RRB math के 94। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको सिखाएंगे समीकरण को कैसे हल करते हैं। दोस्तों अगर आप समीकरण को हल करना नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, आप पूरा सीख जाएंगे। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है यक्स प्लस वाई बराबर तीन और यक्स माइनस वाई बराबर एक। ये मान लीजिए समीकरण एक है और ये समीकरण दो दे रखा है। तो समीकरण को दोस्तों हल करने के लिए हम सबसे पहले करते क्या है कि यहाँ पे किसी एक को बराबर रखते हैं, या तो यक्स वाले को बराबर करेंगे या तो वाई वाले को बराबर रखेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे यक्स क्या है, ये भी प्लस में है और ये भी प्लस में, दोनों प्लस में, तो ये तो कटेगा नहीं। काटने के लिए एक प्लस में होना चाहिए और एक माइनस में होना चाहिए। यहाँ पे देखेंगे प्लस वाई है, यहाँ पे माइनस वाई है, तो प्लस वाई माइनस वाई, जब प्लस माइनस मिलता है तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पे यक्स और यक्स इन दोनों को जोड़ लेंगे, कितना यक्स हो गया, तो ये हो गया दो यक्स, और यहाँ पे तीन और एक चार हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे लिखेंगे यक्स बराबर चार और ये इधर आ जाएगा बटे में दो हो जाएगा, दो से भाग करेंगे तो यहाँ पे दो होगा, यहाँ पे हो जाएगा यक्स बराबर दो, यक्स बराबर दो, यक्स का मान हमको पता हो गया। अब यहाँ पे y का मान हम पता करेंगे तो ये जो यक्स बराबर दो आया है इसको हम रख देंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर, यहाँ पे समीकरण एक में हम क्या कर लेंगे, रख रख देंगे, यानी रखने पर। ठीक है, तो समीकरण एक क्या दे रखा है, यक्स प्लस वाई बराबर तीन, यहाँ पे लिखेंगे यक्स प्लस वाई बराबर तीन, तो यहाँ पे यक्स का मान दो रखना है हमको, तो यक्स के जगह दो रख देंगे, प्लस वाई बराबर में तीन है, तो यहाँ y बराबर तीन, दो को इधर भेज देंगे माइनस दो हो जाएगा, y बराबर तीन में से दो घटा लेंगे, कितना हो गया, एक हो गया है। यानी आपका यक्स का मान निकल के आया दो, यक्स का मान निकल के आया दो और y का मान कितना आया एक। यही दोस्तों आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है सात यक्स माइनस दो वाई बराबर एक और तीन यक्स प्लस चार वाई बराबर पंद्रह। ये मान लीजिए समीकरण एक है और ये समीकरण दो है। ठीक है, अब इसमें देखेंगे क्या कोई यहाँ पे बराबर मिल रहा है कि नहीं। यहाँ पे सात यक्स है तो यहाँ पे तीन यक्स है, बराबर नहीं मिल रहा है। यहाँ पे दो वाई है तो यहाँ पे चार वाई है। समीकरण यहाँ पे बराबर मिलना चाहिए, जब भी हल करेंगे समीकरण बराबर मिलना चाहिए। समीकरण बराबर नहीं मिलेगा तो हम क्या करेंगे, या तो यक्स वाले को बराबर रखेंगे या तो वाई वाले को बराबर रखेंगे। तो बराबर रखने के लिए तीन का सात में, यानी तीन का यहाँ पे समीकरण एक में गुणा कर देंगे, समीकरण एक में तीन से गुणा कर देंगे और समीकरण दो में सात से गुणा कर देंगे। तो यहाँ पे हम सात से गुणा करेंगे, तो इसमें समीकरण एक में तीन से गुणा करते हैं, तीन का सात में करेंगे, दो में करेंगे, फिर एक में करेंगे। तो चलिए गुणा करते हैं, तो तीन सत्ते इक्कीस एक्स हो गया और माइनस तीन दुना के छः वाई और ये हो गया बराबर में तीन। अब सात का गुणा इधर करेंगे तो सात तरीके इक्कीस एक्स हो गया और ये प्लस सात चौके अट्ठाईस वाई और बराबर सात का पंद्रह में गुणा कर देंगे तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो जाएगा। अब यहाँ से काटेंगे, यहाँ पे प्लस इक्कीस एक्स है, यहाँ भी प्लस इक्कीस, यहाँ पे चिन्ह बदलेंगे ये माइनस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस है तो ये माइनस और ये भी क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, ये आपका कैंसिल हो जाएगा और ये छः वाई अट्ठाईस वाई यहाँ पे जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा आठ छः चौदह और दो एक तीन, यानी माइनस चौंतीस हो जाए वाई हो जाएगा। और ये एक सौ पाँच में से तीन घटा लेंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस एक सौ दो, माइनस एक सौ दो। अब यहाँ से लिखेंगे y बराबर माइनस एक सौ दो बटे में माइनस हो जाएगा चौंतीस, माइनस चौंतीस। अब यहाँ से हम कटा लेंगे, माइनस से माइनस काटेंगे और ये जाएगा आपका चौंतीस से भाग करेंगे एक सौ दो में तो कितना बार जाएगा, तीन बार जाएगा। तो y बराबर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, y बराबर तीन। अब यहाँ पे y का मान तो हमको पता हो गया, अब x का मान निकालना है तो y बराबर तीन समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में क्या करेंगे, रख देंगे, यहाँ पे रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। अब यहाँ पे समीकरण एक क्या है, यहाँ पे सात एक्स माइनस दो वाई है, तो सात एक्स माइनस दो वाई बराबर में एक, तो यहाँ पे रखेंगे सात एक्स माइनस दो, वाई का मान रखना है तीन, तो y के जगह तीन बराबर में एक हो गया। अब यहाँ पे हो गया सात एक्स माइनस दो का तीन में गुणा छः बराबर एक, तो ये हो गया सात एक्स बराबर एक, छः को इधर भेजेंगे हो जाएगा आपका प्लस छः, तो सात एक्स बराबर एक और छः कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो यक्स बराबर क्या लिखेंगे, सात बटे में सात, और यहाँ से काट देंगे तो कितना हो गया एक, तो जो यक्स का वैल्यू निकल के आएगा वो आ जाएगा एक, ठीक है। तो यहाँ पे यक्स का मान आपका आया एक और वाई का मान आया तीन, यही आपका क्या हो गया दोस्तों, राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन दे रखा है पाँच एक्स माइनस तीन वाई बराबर एक और दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर उन्नीस। इसको मानते हैं समीकरण एक और इसको मानते हैं समीकरण दो। यहाँ पे ठीक वही काम करेंगे, किसी एक को हम बराबर करेंगे। यहाँ पे देखेंगे कुछ बराबर नहीं मिल रहा है तो हम सीधे दो का समीकरण एक में गुणा कर लेंगे और समीकरण दो का क्या करेंगे, यहाँ पे समीकरण दो में पाँच से गुणा कर लेंगे। ठीक है, तो इसमें हम करेंगे दो से गुणा और इसमें करेंगे पाँच से गुणा। तो यहाँ पे दो से गुणा करते हैं सभी में, तो दो पच्चीस दस एक्स हो जाएगा, माइनस यहाँ पे छः वाई और यहाँ पे दो हो गया। अब पाँच का समीकरण दो में गुणा करेंगे तो यहाँ पे हो गया दस एक्स और माइनस ये हो गया पच्चीस वाई और ये आपका हो गया उन्नीस का पाँच, उन्नीस पच्चीस कितना हो गया पंचानवे। अब यहाँ पे देखेंगे ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, यहाँ पे ये माइनस हो गया, अब ये कैंसिल हो गया है। तो पच्चीस, ये प्लस पच्चीस से ये माइनस छः, अब इस माइनस का कोई वैल्यू नहीं है तो पच्चीस में से छः घटा देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा आपका उन्नीस, उन्नीस वाई और ये जो है पंचानवे में से दो घटाएंगे तो ये कितना हो गया तिरानवे हो गया, ये आपका हो गया तिरानवे। सॉरी यहाँ पे ये प्लस था ना, तो यहाँ हम, हम यहाँ पे प्लस रखेंगे। अब ये जब प्लस है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब माइनस छः और माइनस पच्चीस जोड़ लेंगे तो ये हो जाएगा आपका इकतीस हो जाएगा, माइनस इकतीस हो जाएगा। और यहाँ पे पंचानवे में से दो घटाएंगे तो माइनस तिरानवे हो गया, माइनस तिरानवे। तो यहाँ पे y बराबर लिखेंगे माइनस तिरानवे और बटे में हो गया माइनस इकतीस, माइनस से माइनस कैंसिल करेंगे, इकतीस से काटेंगे तिरानवे को तीन बार में कटेगा। तो यहाँ पे आपका जो y बराबर निकल के आया, y बराबर कितना आ गया, y बराबर तीन हो गया, y बराबर तीन। अब y का मान क्या करेंगे, समीकरण एक में रखेंगे। यहाँ पे लिखेंगे y का मान, y का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में या तो एक में रखिए चाहे दो में रखिए, मान तो वही आएगा समीकरण एक में रखने पर। ठीक है, तो यहाँ पे समीकरण एक आपका दे रखा है पाँच यक्स माइनस तीन वाई बराबर में एक। अब यहाँ पे पाँच एक्स है तो पाँच एक्स लिख लेंगे, माइनस तीन, तीन लिखेंगे, y का मान हमको रखना है कितना, तीन रखना है, y का मान तीन रखना है, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन बराबर में एक। तो पाँच यक्स माइनस तीन का तीन में गुणा नौ बराबर में एक, तो पाँच यक्स बराबर एक और ये इधर चला जाएगा तो प्लस कितना हो जाएगा नौ। तो पाँच यक्स बराबर कितना हो गया, दस हो गया। तो यक्स बराबर आपका हो जाएगा दस बटे में पाँच, पाँच से काटेंगे दो बार में कटेगा, तो यक्स बराबर जो निकल के आया कितना आया, दो आया, यक्स बराबर दो, यानी यक्स का मान दो होगा और y का मान तीन होगा। यही दोस्तों आपका दो और तीन आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन दिया है यक्स माइनस दो वाई बराबर पाँच और चार एक्स प्लस तीन वाई बराबर छः। ये मान लीजिए समीकरण एक है और ये समीकरण दो दे रखा है, ठीक है। यहाँ भी वही काम करेंगे, हम चार का यक्स में इसमें गुणा करेंगे समीकरण एक में, क्योंकि यहाँ पे समीकरण बराबर नहीं दिख रहा है तो बराबर करने के लिए क्या करेंगे, गुणा करने करेंगे और इसमें हम करेंगे एक से गुणा। तो यहाँ पे हम गुणा करेंगे चार से, तो ये हो जाएगा आपका चार यक्स माइनस चार वाई हो गया और बराबर में चार पच्चीस बीस। अभी इसमें एक का गुणा करेंगे तो ये हो गया आपका चार यक्स प्लस तीन वाई बराबर में छः। तो ये हो गया माइनस, ये हो गया माइनस, ये भी हो गया माइनस। ये आपका चार यक्स प्लस में है या माइनस में एक कैंसिल हो गया और ये माइनस चार वाई तीन वाई माइनस जोड़ेंगे तो सात वाई हो गया और बीस में से छः घटा देंगे तो हो जाएगा आपका चौदह। तो y बराबर आपका हो जाएगा चौदह बटे में सात, माइनस सात है और माइनस सात से भाग करेंगे तो माइनस दो बार गया तो y बराबर कितना हो जाएगा, y बराबर आपका निकल के आया माइनस दो, y बराबर माइनस दो। अब y का मान क्या करेंगे, समीकरण एक में रखेंगे, यानी y बराबर दो समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक में रखने पर या तो एक में रखिए चाहे दो में रखिए, आंसर आपका एक ही आएगा, ठीक है, रखने पर। तो यहाँ पे दिया है यक्स माइनस वाई बराबर में पाँच, यक्स का यक्स रखेंगे माइनस वाई का मान हमको रखना है दो, तो y की जगह दो बराबर में पाँच, तो यक्स बराबर पाँच होगा और इसको इधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस दो हो जाएगा, प्लस दो हो जाएगा। तो यक्स बराबर आपका हो जाएगा, यक्स बराबर सॉरी सॉरी यहाँ पे कितना आया है, माइनस दो आया है ना, यहाँ पे आया है माइनस दो, तो हम माइनस दो यहाँ पे रखेंगे, तो इसके जगह माइनस वाई है तो माइनस दो जब रखेंगे तो माइनस डबल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो अब ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, ये माइनस आ जाएगा, ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, पाँच में से दो घटा देंगे तो तीन हो जाएगा, यानी यक्स का जो वैल्यू आएगा तीन और वाई का मान आएगा दो, यानी तीन और माइनस दो, तीन और माइनस दो दोस्तों आपका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छे से पसंद आया होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।